ये tv serial में एक्टिंग कैसे की जा सकती है? जी हाँ, tv serial में एक्टिंग करने का क्या पैटर्न है या कौन-कौन सी बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी चाहिए अगर आप टीवी इंडस्ट्री में आ रहे हो, सीरियल करना चाहते हो, आप बहुत अच्छे अच्छे जो भी कलर्स और, अ, जी टीवी और स्टार प्लस के जो भी आप सीरियल्स देखते हो, इन पर अगर आप अभिनय करना चाहते हो तो भाई कौन से ऐसे टिप्स हैं जो आपको विशेषकर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बता रहा हूं, विशेषकर ध्यान रखना जरूरी है। और अगर आज से पता चल जाएगा तो घर पे थोड़ा बहुत काम कर लोगे तो भाई जब आप आओगे तो कुछ कोरे नहीं आओगे, मतलब कुछ लेकर आओगे घर से, बराबर। जी हाँ दोस्तों, आप जुड़ चुके हैं कहां पता है? पता है तुम्हें, Natyaved acting research centre से, मेरे यानी Krishna raj के साथ में। चलिए दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो क्या करना है, सब्सक्राइब कर दो यार, इतना तो तुम कर ही सकते हो, मतलब है ना, इतनी रिसर्च तुम्हारे लिए लेकर आ रहा हूं तो मतलब बनता है, तुम्हारा हक बनता है, है ना। तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो, ठीक है। प्यार बनाओगे तभी तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं कि tv acting का पैटर्न क्या है। टीवी सीरियल्स में जब हम काम करते हैं तो उस वो किस तरीके से वो बनाए जाते हैं या किस तरीके से आप उन पर काम करोगे, तो कैसे अपने कैरेक्टर को और इफेक्टिव बना सकते हो या किन-किन बातों का कौन-कौन सी टिप्स आपको ध्यान में रखना जरूरी है। तो पूरी वीडियो ध्यान से देखना, ठीक है। चलिए आज हम पहले पॉइंट के बारे में बात करते हैं, वो क्या है, पेस, हाई पेस। ये क्या कहता है कृष्णा सर, इसे भी समझा दीजिए। भाई देखो, सीरियल जो होते हैं ना वो ज्यादातर mostly in compare to film के हाई पेस पे चलते हैं। तुम देख लेना उनका जो पेस है वो थोड़ा हाई रहता है, मतलब स्पीड जो रहती है वो हाई रहती है, क्योंकि आधे घंटे का सीरियल होता है, एक घंटे का सीरियल होता है, ठीक है। अब आप देखना, कंपेयर करना, देखना, ऐसा मैं ये नहीं कह रहा कि मेरी बातों पर भरोसा करो, हो सकता है कि भाई तुम भी रिसर्च करना शुरू कर दो। तो देखो फिल्म देखो, उसका पेस, पेस पे ऑलरेडी पहले एक वीडियो बनाई है, ठीक है। मतलब स्पीड, जो फिल्म की स्पीड होगी उसके कंपेयर में सीरियल की जो स्पीड है वो हाई रहती है। तरतर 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 निकलता है सीरियल, देखना, cut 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 cut, मतलब एक सीन बहुत ज्यादा देर तक होल्ड नहीं रहता है। या कह सकते हो कि इधर भी ट्रैक दिखाया, उसके बाद तुरंत इधर दिखाया, घूमती रहती है उसमें ऑडियंस, बराबर। क्योंकि ऑडियंस भाई वहां पर ऑडियंस अगर को रोज मजा देना है ना, रोज मजा देना है ना, ऐसा तो नहीं है एक ही बार पिक्चर बनाई अच्छी लगी तो ठीक है, नहीं लगी तो कोई बात नहीं है, उनको तो अपनी टीआरपी चाहिए। तो कैसे उसमें ट्विस्ट डाल सकते हैं, कैसे ट्विस्ट पर ध्यान रखते हैं, तो ट्विस्ट को डालने के चक्कर में आप क्या रखते हैं, वो लोग क्या रखते हैं, हाई पेस पर रखते हैं, जिससे कि ऑडियंस इंगेज रहे, ठीक है। अब इस हाई पेस पर जब रखते हैं तो actor को भी थोड़ा सा मैकेनिकल होना पड़ता ही है।
मैं मान ही नहीं सकता कि नहीं होता है, होना ही पड़ेगा। देखो, आप चाहे टीवी करो, चाहे फिल्म करो, चाहे एड करो, मेरा जो तात्पर्य है, जो मैं इस चैनल पर बताना चाहता हूं, यार तुम अभिनेता हो, तुम सब काम करना जानते हो, तुम मेथड से लेकर तुम हर एक चीज कर लो, मतलब सामने वाला अगर जो तुमसे मांग रहा है उसको देने की कैपेबिलिटी तुम्हारे अंदर होनी चाहिए। चाहे वो तुम सीरियल कर रहे हो, चाहे फिल्म कर रहे हो, चाहे तुम हिस्टोरिकल फिल्म कर रहे हो, कोई भी फिल्म कर रहे हो, ठीक है। तो पहला पॉइंट समझ में आया, पेस, ठीक है। पहला मेजर जो टिप्स है वो है हाई पेस पर टीवी चलता है, ठीक है। कोई भी टीवी देख लेना, कोई भी सीरियल उठा के देख लेना, तरता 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 उसमें हाई पेस रखेगा। उस हाई पेस को बनाने के लिए तुम देखना बहुत ज्यादा म्यूजिक यूज होता है, और म्यूजिक भी सॉफ्ट म्यूजिक नहीं होगा, तुम देखना हाई पेस का ही म्यूजिक होगा, जिसकी वजह से वो सीन जो है वो एकदम सटाक सीना निकलते हैं। देखते हो ना यार, आधे घंटे में अरे यार जब हम शक्तिमान देखते थे कितनी जल्दी निकल जाता था यार, पता नहीं चलता था आधा घंटा कब हुआ, एक घंटा कब हुआ, ठीक है। दूसरे पॉइंट के बारे में बात करते हैं कि दूसरा पॉइंट क्या कहता है, ये कहता है कैरेक्टर इवॉल्व। अब ये क्या कहता है, या इवोल्यूशन, ये क्या कहता है कि देखो यहां पर कैरेक्टर का जब भी कोई सीरियल तैयार होता है तो उसका थोड़ा सा ब्रीफ रहता है actor के पास, लेकिन क्योंकि स्टोरी एक बार में नहीं लिखी जाती है सीरियल की, तो ठीक है, अब एक बार में आगे उन्हें पता ही नहीं है ना कि वो एक साल तक क्या चलाएंगे। जैसे भाभी जी घर पे है चलता है, या फिर और भी सीरियल चलते हैं, एक Tarak Mehta ka ooltah chashma चलता है, इतना पॉपुलर शो है, उन्होंने चार साल की स्क्रिप्ट थोड़ी पहले से लिख रखी है। वो कैरेक्टर जैसे जैसे टीआरपी आती गई इवॉल्व होते रहे। तो कैरेक्टर का इवॉल्वमेंट जो है या इवोल्यूशन जो है वो धीरे धीरे होता है। लेकिन अगर आपको कोई किरदार मिला है तो आपको स्टार्टिंग में वो कैरेक्टर नहीं बिल्ड कर सकते, नहीं बना सकते, उसका पूरा ढांचा जिस तरीके से हम फिल्मों में बनाते हैं उस तरीके से नहीं बना सकते। क्यों? क्योंकि फिल्मों में हमारे पास में स्टार्ट टू एंड स्क्रिप्ट होती है, लेकिन सीरियल में नहीं होती है। कैरेक्टर का इतना ज्यादा ब्रीफ नहीं होता है। तो कैरेक्टर टीआरपी के अकॉर्डिंग या फिर सीरियल की स्टोरी के अकॉर्डिंग धीरे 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 पर एपिसोड के अकॉर्डिंग जो है इवॉल्व करता है, या कहते हैं हम ग्रो कर रहा होता है, बढ़ रहा होता है। तुम्हें भी नहीं पता चलेगा कि तुमने पहले एपिसोड में जिस तरीके से अभिनय करा था और तीस चालीस पचास के बाद वो अभिनय किस तरह, वो कैरेक्टर जो है वो क्या बन गया, धीरे धीरे क्या बना दिया गया, और उसके बाद सौ एपिसोड के बाद तो वो कुछ और ही बन गया, ठीक है। तो कैरेक्टर का जो इवॉल्वमेंट है वो slowly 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 episode wise होता है। किसमें? सीरियल में, बराबर। दूसरी टिप्स समझ में आई। अब हम तीसरी टिप्स की बात करते हैं। तीसरी टिप्स क्या कहती है कि भाई टाइट शेड्यूल रहता है। किसमें? किसमें? सीरियल में। अब टाइट शेड्यूल का क्या मतलब है, इसको हम समझ लेते हैं कि भाई उन्हें एक दिन में एक एपिसोड मोस्टली कवर करना ही है, क्योंकि डेली सोप है ना यार, तो टाइट चीजें उन्हें करनी पड़ती है। इसमें क्या होता है, एक actor को क्या चीजें ध्यान रखनी होती है, कितने अच्छे तरीके से वो लाइनों को कितनी जल्दी क्विक तरीके से याद करे और कितनी जल्दी सीन निकाल दे। मतलब यहाँ वो, वो जो तुम मेथड लगाना चाहोगे, जो तुमने क्लासेस ले रखी हैं, वो इतनी इफेक्टिव नहीं होंगी, तब तक नहीं होंगी जब तक अगर आपको डायरेक्टर, जो उस, उस सीरियल का डायरेक्टर है, वो लिबर्टी ना दे। वो करवाना चाहेगा तो आपको अलग तरीके से भी परफॉर्मेंस करवा सकता है। लेकिन हाँ, क्योंकि एक दिन में 24 घंटे के 12 घंटे का शेड्यूल होता है, तो 12 घंटे में यार उन्हें पूरा 22-25 मिनट का एपिसोड निकालना होता है, तो cut to cut, cut to cut, cut to cut चीजें शूट हो रही होती हैं, ठीक है। तो इसमें actor वही अच्छा माना जाता है, उसी की मतलब कहते हैं ना बोल भाई होती है, जो बहुत जल्दी लाइनों को कितनी जल्दी रिसीव कर रहा है और उनको कन्विक्शन के साथ में बाहर फेंक दे रहा है। बस मजा आ गया। बाकी काम तो म्यूजिक, ये सेट वेट और अलग-अलग तरीके से म्यूजिक और थीम गाने वाने पढ़ के वो कर लेते हैं, वो इंगेज बना देते हैं उस चीज को, बराबर। लेकिन actor का काम क्या है, actor का काम क्या है मेरे भाई, उस टाइट शेड्यूल में अपने आप को एनर्जेटिक रखना, ये बहुत बड़ा फैक्टर है। क्योंकि लगातार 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 आपके पास इतना समय ही नहीं है कि आप उस कैरेक्टर को इवॉल्व कर लोगे, वो आपको ऑन द सेट, सेट पर ही इवॉल्व करना पड़ेगा, ऑन द स्पॉट। इसमें आता है, इसमें आता है स्पॉन्टेनियस काम। इसमें जो आ, बात करते हैं ना क्विक क्विक, ये टेक्निक काम आती है, कितनी जल्दी कितना शार्प। देखो मैं वही कह रहा हूं, ये सब ट्रेनिंग का ही प्रोसेस है, ये सब ट्रेनिंग का ही प्रोसेस है कि आपने भाई कितने जल्दी तरीके से लाइनों को रिसीव करना सीखा है, कितनी जल्दी तरीके से डिलीवर करते हो, कितने कन्विक्शन के साथ में करते हो, बिलीफ दिला देते हो, बस काम हो गया मेरी जान, काम हो गया, ठीक है। अब भाई चौथे पॉइंट के बारे में बात करते हैं। चौथा पॉइंट क्या कहता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, consistency in performance. Krishna sir इसे भी समझा दिए। देखो यार, एक एक जो बात बता रहा हूं ना इतनी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज समझोगे तो कम से कम एक साल बाद जब तुम अपने आप को ट्रेंड करके आओगे तो यार इतनी प्रॉब्लम फेस नहीं करोगे। बहुत सारे लोग दो दो तीन तीन साल चार चार साल थिएटर करने के बाद या फिर acting की क्लासेस लेते रहते लेते रहते उस भी उन्हें इतनी सारी समस्याएं आती हैं, ठीक है। अब कंसिस्टेंसी इन परफॉर्मेंस, अब ये क्या कहता है इसको समझते हैं। अब आपने आज, आज आपका शूट हुआ, अब शूट हो रहा है चार दिन बाद, तो जहां से आपकी स्टोरी छूटी थी या दो दिन बाद, तो जिस एनर्जी, जिस पेस पर आपने या जिस आ, मतलब जिस टेक के साथ में या कह सकते हो जिस इफिशियंसी के साथ में या जिस एनर्जी के साथ में आपने वो चीज जहां छोड़ी थी, जो कैरेक्टर वहां छोड़ा था, आपको चार दिन बाद जब दोबारा से आपका शॉट लग रहा है बराबर। तो वहीं से आपको कैरी करना ही पड़ेगा, तो कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा। यहाँ, यहाँ actor की हालत खराब हो जाती है कि वो शॉट को, मतलब लॉन्ग शॉट और मिड शॉट और क्लोजअप शॉट को ही कंसिस्टेंट रखने में उसकी हालत खराब हो जाती है, सोचो फिल्मों में, ठीक है। यहाँ सीरियल में क्या है, तीन दिन बाद तो भाई तीन दिन के बीच में तुमने खा लिया पी लिया और दो चार दिन मस्ती मस्ती ये चीजें कर ली, उसके बाद तुम्हारा, अ, स्केड्यूल लग रहा है, तो भाई तीन दिन बाद उसी परफॉर्मेंस को उसी वहीं से कैसे पकड़ के लेकर आओगे? तो वो जो जहां छोड़ा था कंसिस्टेंट रखना पड़ेगा, वरना आप, आप बीमार हो तो ठीक है भाई, आप बीमार हो, कैरेक्टर थोड़ी बीमार है, ठीक है। तो आपने यहां छोड़ा था, आज यहां छोड़ा, परसों आपका जो, अ, अ, शूट हो रहा है वो आपको यहीं से इसी लेवल से मैच करना पड़ेगा, तो कंसिस्टेंट रखना पड़ेगा, बराबर। जिस एपिसोड में जहां से आपको छोड़ा गया है वहीं से आपको कैरी करते हुए उसी एनर्जी के साथ में आना ही पड़ेगा। चौथी इंपॉर्टेंट टिप्स समझ में आई सीरियल की, ठीक है। देखो हम जब तक पैटर्न नहीं समझेंगे सीरियल में किस तरीके से काम होता है, फिल्मों में किस तरीके से काम होता है, अच्छा एड में किस तरीके से काम होता है, तो हम इनमें काम करेंगे कैसे, अपनी जो सीखी हुई चीजें उनको अप्लाई कैसे करेंगे। हमारी गलती पता है क्या है, गलती क्या है, acting क्लासेस में, थिएटर क्लासेस में सबको सिखा तो जरूर दिया जाता है, लेकिन ये मीडियम नहीं सिखाया जाता है कि टीवी मीडियम अलग है, फिल्म मीडियम अलग है, एड का मीडियम अलग है। मतलब प्लेटफॉर्म, इन प्लेटफॉर्म पर आपको किस तरीके से बैटिंग करनी है। टेस्ट मैच में अलग तरीके से बैटिंग करनी है, वनडे में अलग तरीके से करनी है, टी ट्वेंटी में अलग तरीके से करनी है। बैटिंग बैटर तो वही है ना, सहवाग ही है ना, ठीक है ना, उसे पता है ना। तो इसी तरीके से हमारे साथ में दिक्कत यह है कि हमें ज्ञान तो दे दिया जाता है, लेकिन प्लेटफॉर्म का सही ज्ञान नहीं मिलता है कि किस प्लेटफॉर्म पर क्या रखना है, ये गड़बड़ी हो जाती है। अब हम क्या करते हैं भाई, थिएटर वाला प्लेटफॉर्म पे जो हम सीख के आए थे वो हम कैमरे पर डालने लगते हैं। अरे वो दूसरा प्लेटफॉर्म है भाई, वो, वो टेस्ट मैच प्लेटफॉर्म है, समझो ना उसको, ठीक है। तो ये समझ में आया आपको, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट, बहुत, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यार ये, बराबर। अब अगले पॉइंट के बारे में बात करते हैं। ये अगला पॉइंट क्या कहता है, अगला पॉइंट कहता है कि भाई अडेप्टेबिलिटी। अब ये क्या होता है इसको समझते हैं। देखो कि भाई एक, एक actor जो है ना, टीवी actor मेरे हिसाब से ज्यादा वर्सेटाइल होता है। आप कहोगे कैसे बात कर रहे हो, क्या फिल्म के इतने मनोज बाजपेयी वगैरह, नहीं, ये सैल्यूट है भाई इनके लिए, क्योंकि ये अलग कैटेगरी के actor है यार, इनकी परफॉर्मेंस अलग है, टीवी अलग है। टीवी को एक तरीके से कॉमर्शियलाइज तरीके से देखो, उसमें acting और पैसा कॉमर्शियली या फिर, आ, एंटरटेनमेंट ज्यादा है इन कंपेयर टू फिल्म के।
ठीक है, वो घर घर तक चीजें पहुंचाई जा रही हैं, उनकी टारगेटेड ऑडियंस है, सास बहू अचार, ये यही चीजें देखनी है उन्हें। अगर बना रहे, अगर हाँ हिस्टोरिकल बना रहे तो उनकी अलग ऑडियंस है। तो अडेप्टेबिलिटी, अब हम इस पर बात करते हैं। ये क्या कहता है कि यार एक actor को ना भाई अडेप्टेबल मतलब सारी टेक्निक्स को लेना आना चाहिए। डायरेक्टर क्या कह रहा है उसको तुरंत रिसीव करे और तुरंत दे दे, ज्यादा क्वेश्चन मत करो, सर ये तो कैरेक्टर ये है फलाना ढिकाना, इरिटेट हो जाएगा यार डायरेक्टर। ठीक है, तो अडेप्टेबल बनो, उसकी इमेज को पकड़ो और पोर्ट्रे कर दो, बस टीवी में तुम्हारा काम हो जाएगा, तुम बढ़िया actor के तौर पर निकल के आ जाओगे। बराबर है ना इंफॉर्मेशन, कितनी मजेदार चीजें हैं यार। ठीक है, तो मतलब डायरेक्टर की रिक्वायरमेंट या डिमांड को समझो, जो डिमांड मांग रहा है, बहुत बार वो कहेगा यार इसको थोड़ा थोड़ा चेंज कर दो, और actor का मन नहीं है उस कैरेक्टर में ऐसा करने का, लेकिन तुम्हें करना पड़ेगा। ठीक है, तुम इतना डिस्कस नहीं, यहां पर चार घंटे बैठ के हम वर्कशॉप पर डिस्कस नहीं करेंगे भाई, वो शो चल रहा है भाई, उन्हें अगले दिन एपिसोड निकालना है, वो इतना तुम्हें समझाएंगे नहीं, फिर अगर नहीं निकलेगा तो गाली देंगे, ऐसा ऐसा हटाओ यार, अगली बार इसे मत कास्ट करो, फिर वन डे टू डे वाले actor रह जाओगे। बड़ा काम करना है, बड़ा खेलना है, तो भाई इसको बुद्धि को थोड़ा चलाना पड़ेगा, ये तो समझ लो। ठीक है, ये पॉइंट समझ आया। अगले पॉइंट के बारे में बात करते हैं। ये अगली टिप्स या अगला पॉइंट क्या है, वो है रिलेशनशिप विद Actors. जो आपको टीवी पे जो लोग मिलेंगे वो आपके साथ एक लंबा समय बिताने वाले लोग हैं। ठीक है, अगर आप कैरेक्टर की कंटिन्यूटी ट्रैक पे काम कर रहे हो, ठीक है, बड़ा कैरेक्टर कर रहे हो, तो आपको उनके साथ में अच्छा रिलेशन रखना पड़ेगा। वो अरे वो होता है ना पर्सनल ग्रेजेस ही, अगर तुम उनमें पड़े रहोगे ना सेट पे, तो वो कहीं ना कहीं तुम्हारी परफॉर्मेंस में भी नजर आएगा। तुम अपना, अपना फोकस ही नहीं कर पाओगे यार, क्योंकि इतने जल्दी जल्दी तरीके से काम करना पड़ेगा। तो भाई बी प्रोफेशनल, उतना ही मतलब रखो जितना जरूरी है। को actor के साथ में अच्छा रिलेशन बना के रखो, बहुत खराब भी मत रखो, बहुत अच्छा भी मत रखो, मतलब बिल्कुल भी अपना टाइम पास मत करो। ठीक है, एक एडिशनल टिप्स मैं जो दूंगा, अगर बहुत सारे लोग होंगे इसमें जो कि सीरियल कर रहे होंगे, जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, और बहुत सारे लोग अब आगे आने वाले समय में करेंगे, भाई आप अपनी सेट पर एक बुक लेकर जाओ यार, क्योंकि बुक लेकर जाओगे तो आप एक तो प्रोफेशनल दिखोगे, ठीक है, और दूसरा आप खाली समय जब भी आपका टेक नहीं लग रहा है उस समय अपनी किताब पढ़ो। भाई ये फर्जी जो वहां पर गॉसिप्स होती हैं या पॉलिटिक्स चलती हैं अंदर, उनसे आप बच जाओगे, आपका फोकस कहां रह जाएगा, अपनी परफॉर्मेंस पे। ठीक है, अब अगले पॉइंट के बारे में, ये लास्ट और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये क्या कहता है कि भाई मीडियम, अब ये क्या है, मीडियम क्या कहता है कि आपको समझना पड़ेगा कि आपका जो सीरियल है या टीवी का जो सीरियल है वो किस जॉनर में आता है। ड्रामा है, रियलिस्टिक है, ठीक है, हिस्टोरिकल है, माइथो है। क्योंकि जैसे ही आप जॉनर समझोगे इनके, तो आप वहां पर आप उसकी एक्टिंग का पैटर्न भी अलग हो जाएगा। मैंने बोला ना, आप समझ के काम करो, समझदार actor बनो, ऐवें ही एक्टिंग मत करने शुरू कर दो कि रियलिस्टिक एक्टिंग आप माइथो में पेल रहे हो, नहीं, काम ही नहीं करेगी यार। या माइथो वाली आपने एक्टिंग सीख ली, वो रियलिस्टिक वाले उसमें कर रहे हो, ठीक है। तो आप अपने सीरियल का पैटर्न समझो, जोनर समझो, और ज्यादा कोशिश करो कि जो डायरेक्टर है, जो भी पता कर लो, जो भी डायरेक्टर डायरेक्ट कर रहा है आपका सीरियल, उसे स्टडी कर लो, उसके और सारे चीजें और काम को नेट पर देख लो, भाई उसका क्या काम है, वो किस तरीके से शॉट लेता है, किस तरीके से चीजें दिखाता है, उसका विजन क्या है। मैं मानता हूं यार एक बार में समझ में नहीं आएगा, बट धीरे धीरे स्टडी करोगे तुम्हारे पास से जाएगा क्या यार, है बताओ, कुछ जाएगा क्या? कुछ नहीं जाएगा यार। तो काम करना तो शुरू करो। नहीं तो यार ना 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 ना। तो I hope ये जो इंफॉर्मेशन मैंने आपको दी है ये बहुत यूनिक लगी है, वैल्यू दिख रही होगी आपको इस वीडियो में। तो अगर वैल्यू दिख रही है तो क्या करना है, सब्सक्राइब कर दो, है ना। मैं इतना इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आप सब्सक्राइब करोगे तो आप पर कोई भी वीडियो मिस नहीं होगी। और मैं एक एक वीडियो बड़ा चुन के बना रहा हूं, मतलब ऐसी वीडियो बना रहा हूं, ऐसे टॉपिक्स पे वीडियो बना रहा हूं। टॉपिक्स वही है जो ऑलरेडी लोगों ने बता रखे हैं, लेकिन उन्होंने पॉइंट टू पॉइंट बातें नहीं बताई हैं, उन्होंने घुमा दिए, सब खिचड़ी पका दिए, मुद्दा ही तुम्हें पता ही नहीं चल पाता है। तुम प्रभावित तो हो जाते हो लेकिन तुम्हें ये नहीं पता चल पाता करें क्या सर, एक्टिंग क्लासेस में होता क्या है ये तो समझा दो, ठीक है। थिएटर क्लासेस में होता क्या है, मैं क्या है, थिएटर में कैसे एक्टिंग करेंगे, फिल्म में कैसे करेंगे, सीरियल में कैसे करेंगे, वेब में क्या पैटर्न यूज होता है, इन सारी चीजों पर रिसर्च करते हुए हम काम कर रहे हैं, ठीक है। तो भाई बेल आइकन दबा दो, सब्सक्राइब कर दो, कमेंट करो और किस पर नई वीडियो चाहिए, ठीक है। मुझसे जुड़ सकते हो इंस्टाग्राम पर at the rate Takish underscore double two पर, ठीक है। Natyaved theatre से जुड़ सकते हो at the rate Natyaved theatre से इंस्टाग्राम पे आप जुड़ सकते हो, ठीक है। ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखो दोस्तों यार, ठीक है। काम करेंगे, बहुत बढ़िया काम करेंगे, बस मेहनत, तुम्हारी मेहनत और मेरी मेहनत यार वेस्ट मत करना है। मैं इतने एफर्ट से जब काम करवा रहा हूं तो यार कर लेना घर पे बैठ के, ठीक है, ठीक है। कुछ कुछ चीजों को ध्यान से देखो, मतलब अब पूछोगे इस वाली वीडियो में सर मैं हम क्या काम करें, स्टडी करो, सीरियलों को स्टडी करना शुरू करो, एक डायरी और पेन ले लो, उससे नोट बनाना शुरू करो। अच्छा कौन से सीरियल में क्या होता है, इसका डायरेक्टर क्या है, इसका क्या है, कैसा जॉनर है, है ठीक है, किस तरीके का सीरियल में एक्टिंग में काम हो रहा है, फिल्मों में किस तरीके का काम हो रहा है, थोड़ी थोड़ी मेहनत कर लो, ठीक है। मजेदार लगी है वीडियो, है ना, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए पैकअप।